हेलो स्टूडेंट्स, बाल मनोविज्ञान की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज बाल मनोविज्ञान का हमारा आठवां लेक्चर है। पिछली कक्षा में हम समावेशी शिक्षा से संबंधित प्रश्नों को देख रहे थे और आज हम ब्रेल लिपि को समझेंगे। सबसे पहले समावेशी शिक्षा में हमने क्या देखा था? समावेशी शिक्षा हम देख रहे थे कि सभी के लिए समान शिक्षा है, चाहे वो सामाजिक रूप से पिछड़ा हुआ बच्चा हो या शारीरिक रूप से दिव्यांग हो या मानसिक रूप से कमजोर हो या आर्थिक रूप से पिछड़ा हो, साथ ही सामान्य बालक हो या प्रतिभाशाला, प्रतिभाशाली बालक हो या आपका आ, मानसिक रूप से जो कमजोर होते हैं, चाहे वो बालक ही क्यों ना हो, उसे हम मंद बुद्धि बालक भी कहते हैं। तो आपका जो समावेशी शिक्षा है वो क्या करता है, सभी को शामिल करता है। आज हम ब्रेल लिपि को समझेंगे कि ब्रेल लिपि क्या होता है, आज ये देखेंगे। सामान्यतः ब्रेल लिपि नेत्रहीनों के लिए जाना जाता है और इसके पीछे लुइस जी का नाम जाना जाता है। कहा जाता है कि जब वो तीन वर्ष के थे तो उनके साथ एक घटना घटी थी। वो अपने पिता, पिताजी उनके काम करा करते थे, वो घोड़े का नाल वगैरह बनाने का काम करते थे, तो उनके कार्यशाला में कुछ नुकीले औजार रखे हुए थे। तो वो खेलते खेलते लुइस पहुंच गए थे और उस नुकीले औजार को वो अपने आंख में धोखे से लगा लिए, जिसके कारण उन्हें चोट आ गई और आंख से खून भी आने लगा था। उनका प्राथमिक उपचार हुआ और उस उपचार के बाद इन्फेक्शन फैलने लगा और वो अपने आंख की रोशनी खो चुके थे। धीरे धीरे दूसरे आंख की रोशनी भी जा चुकी थी। इस प्रकार वो अपने दोनों आंख की रोशनी खो चुके थे। तब भी वो कहा जाता है कि प्रतिभा के धनी थे, वो कार्य में लगे रहे, काम करते रहे। एक वक्त आया जब उनका पेरिस ब्लाइंड स्कूल में एडमिशन हुआ। पेरिस ब्लाइंड स्कूल में एडमिशन हुआ और वहीं से उनकी ब्रेल लिपि की शुरुआत मानी जाती है। कैसे? कहा जाता है कि एक टाइम पे फ्रांसीसी के कोई सेना अधिकारी आए हुए थे, उन्होंने अपनी नाइट स्क्रिप्ट जो रात को यूज किया जाता था पत्र, उसके बारे में बताया। वो नाइट स्क्रिप्ट जिसमें सामान्यतः बारह बिंदुओं का प्रयोग बताए थे वे, जिसका प्रभाव लुइस पर पड़ा और उन्होंने इस पर काम करना शुरू कर दिया। लुइस क्या किए, बारह बिंदु की जगह छह बिंदुओं पर काम करना शुरू कर दिए और ये लिपि जो आज पूरे विश्व भर में ब्रेल लिपि के नाम से जानी जाती है, ये नेत्रहीनों के लिए बहुत ही उपयोगी साबित हुई। चलिए ब्रेल लिपि के बारे में हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। ब्रेल पद्धति एक तरह की लिपि है जिसको विश्व भर में नेत्रहीनों को पढ़ने और लिखने में छू कर लाया जाता है, व्यवहार में लाया जाता है। आपका जो ब्रेल लिपि है इसमें क्या किया जाता है, अक्षरों को, शब्दों को, आपका जो अंक होता है उसको क्या जाता है, उभारा जाता है। तो इसे बच्चा क्या करता है, छू कर देखता है।
इस पद्धति का आविष्कार 1821 में एक नेत्रहीन फ्रांसीसी लेखक लुई ब्रेल ने किया था। यह अलग-अलग अक्षरों, संख्या और विराम चिन्हों को दर्शाते हैं। कहा जाता है कि लुइस ब्रेल जब तक जीवित थे तब तक ये पद्धति पूरे विश्व में विख्यात नहीं थी, उन्हें मान्यता नहीं मिली थी। उनकी मृत्यु के पश्चात इस पद्धति को मान्यता मिली थी। इन्होंने इस पर बहुत मेहनत किया था, काम किए थे, संख्या हो, अक्षर हो या अंक हो, तो इस पर वे दिन रात काम करते थे, तब जाके आपका इस लिपि का क्या हुआ, आविष्कार हुआ। आप देख सकते हैं ये कौन है आपके, लुइस ब्रेल जी हैं, जो इस तरह का ये ए है, ए को हम, और ये छह बिंदु, आप कोई भी अक्षर देख लीजिए, इसमें सभी में क्या मिलेगा आपको, छह बिंदु मिलेगा। क्वेश्चन आता है कि ब्रेल लिपि में कितने बिंदुओं का प्रयोग होता है, तो याद रखिएगा छह बिंदुओं का प्रयोग होता है। तो चाहे अगर ये सामान्य बालक है जो पी क्यू को इस तरह देख रहे हैं, लेकिन जो नेत्रहीन बालक होते हैं वो क्या करते हैं, छू कर देखते हैं, ये बिंदु को समझते हैं। इसे इस तरह से डिजाइन किया जाता है, उभारा जाता है, जिससे नेत्रहीन बालक इसे क्या कर सके, समझ सके। आगे बढ़ते हैं, आप ये इमेज देख सकते हैं। आप देखिए यहाँ पर ये जो बिंदु दिख रहे हैं, ये इस तरह से, ये ये क्या है आपके ब्रेल लिपि है। इसमें क्या किया गया है, उभारा गया है बिंदुओं को, और इसे टच करके पढ़ा जा सके इसीलिए इसका उपयोग किया जाता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण पद्धति है। ये भी एक प्रकार की भाषा है जो पूरे विश्व में विख्यात हो चुकी है, जो नेत्रहीनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो चुकी है। सवाल बनता है आपका क्वेश्चन कि world braille D braille day कब मनाया जाता है, तो याद रखिएगा 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। एग्जाम यहाँ से आपका क्वेश्चन कर सकता है, तो याद रखिएगा पूरे विश्व में ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है, तो 4 जनवरी को मनाया जाता है। आगे देखते हैं ब्रेल लिपि, ये देखिए क्वेश्चन बन गया, अभी हमने देखा, अब तुरंत क्वेश्चन आ गया इसका। ब्रेल लिपि का प्रस्तावक है कौन है आपका, चार्ल्स ब्रेल नहीं, लुइस ब्रेल, हाँ लुइस ब्रेल अभी हमने देखा कि इन्होंने क्या किया था, ब्रेल लिपि का आविष्कार किया, बाकी तो इनका नाम ही नहीं आता, तो ये क्या हो गया आपके, गलत हो गए। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, सेकंड हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ये कौन है आपके, लुई ब्रेल है। याद रखिएगा आज इन्हीं के बदौलत जो नेत्रहीन बालक हैं वो आसानी से चीजों को पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं। पहले भी था, ऐसा नहीं है कि पहले नहीं था, पहले भी था, लेकिन उस समय इनको बहुत ज्यादा परेशानियां हुआ करती थी, बहुत संघर्षों के बाद वे सीखते थे, लेकिन आज वो आसानी से चीजों को महसूस करते हुए छूकर समझ लेते हैं। ब्रेल लिपि के बारे में निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कीजिए। देखिए आपके एग्जाम में इस तरह के सवाल बनते हैं। पहला, ब्रेल एक मोटे कागज पर डॉट्स उभरे हुए बिंदु बनाकर लिखा जाता है। बिल्कुल हम इमेज में देख रहे थे कि एक पेपर होता है जिसमें क्या किया जाता है, अक्षरों को उभार उभार कर लिखा जाता है। यह लिपि आठ बिंदुओं पर आधारित होती है। क्या ये आठ बिंदुओं पर आधारित होती है? क्या नहीं होती है? हमने देखा कि इसमें कितने बिंदु होते हैं आपके? छह बिंदु होते हैं। आठ बिंदु गलत है। तो आपका ये सेकंड अगर गलत है तो सेकंड कहाँ कहाँ मिल रहा है आपको? यहाँ मिल रहा है आपको, यहाँ मिल रहा है और यहाँ मिल रहा है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा। बिंदियों की पंक्तियों को एक नुकीली औजार से बनाया जाता है। बिल्कुल एक नुकीली औजार के जरिए हम क्या करते हैं, बिंदु को उभारते हैं। उठी हुई बिंदी या उठी हुई बिंदियों पर उंगलियां चलाकर इसे पढ़ा जाता है। बिल्कुल आपका ए सही है, आपका तीसरा सही है, आपका चौथा सही है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option A. आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है, जैसा कि हम डेली देख रहे हैं, तो अगर आप अभी भी हमारे प्री बैच में जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। साथ ही हमारा महिला पर्यवेक्षक का जो बैच है, जो महिलाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पोस्ट है, तो ये कब से स्टार्ट हो रहा है आपके? 10 जनवरी, सॉरी 10 जुलाई से, 10 जुलाई 2023 से ये बैच प्रारंभ हो रहा है। अगर आप महिला पर्यवेक्षक में बहुत अच्छा करना चाहते हैं तो आप हमारे बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसकी टाइमिंग सुबह 11 से 2 होगी। इसके अलावा आप और भी ज्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। साथ ही व्यापम के जो अन्य एग्जाम है उसकी भी तैयारी शुरू हो चुकी है। आपका CGPSC Pre का बैच प्रारंभ हो चुका है, आपके 19 जुलाई से प्रारंभ होगा। रजिस्ट्रेशन अभी भी चल रहा है। जैसा कि इसमें लिखा है कि स्टार्टिंग के जो 50 बच्चे होंगे उन्हें स्पेशल ऑफर मिलेगा। 21,240 की जगह उन्हें मात्र 9,999 में ये कोर्स दे दिया जाएगा। तो आप चाहें तो इसे ज्वाइन कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे संपर्क भी कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। वही बात है कि आपके लिए डेमो क्लासेस भी होगा और साथ में आपके लिए हाइब्रिड क्लास भी होंगे, ऑनलाइन क्लास, ऑफलाइन क्लास, हर तरह का आप घर बैठे बैठे भी तैयारी कर सकते हैं। साथ ही बाल मनोविज्ञान यूट्यूब पर डेली इसकी फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास चल रही है, तो अगर जो भी आप बाल मनोविज्ञान की क्लास देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब पर देख सकते हैं, इसकी क्लास डेली दी जा रही है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा सीखने का मॉडल। सीखने का मॉडल जो अपने आप में क्या है, एक महत्वपूर्ण मॉडल है। क्यों? सीखने का मॉडल का अर्थ होता क्या है, होता क्या है तो इसका एक सिंपली अर्थ देखिएगा। सीखने का जो मॉडल होता है वो हमें सीखने की पद्धति को बताता है कि हम कैसे सीख सकते हैं। एक जो बच्चा होता है या एक सामान्य मानव होता है वो तीन तरीके से सीखता है, या तो रट कर सीखेगा, या तो वो समझ कर सीखेगा, या तो वो खोज विधि द्वारा सीखेगा। तो ये तीन पद्धतियां होती हैं। सीखने का मॉडल तो वही होता है जिसमें हम सीखने की कला को समझते हैं। तो सीखने का ये मॉडल होता है। ये आपके मैथ्स में अक्सर देखने को मिलता है, क्योंकि ये मैथ्स पेडागॉजी का एक टॉपिक था, सीखने का मॉडल। आपका एग्जामिनर कहीं से भी सवाल उठा सकता है, क्योंकि उसने क्या किया है, बाल मनोविज्ञान बस लिख दिया है। बाल मनोविज्ञान से आपके दस प्रश्न होंगे, पर कहाँ से होंगे, कैसे होंगे, क्वेश्चन का लेवल कैसा होगा, उन्होंने कुछ नहीं बताया है। तो हम सभी कवर करते चलेंगे जिससे हमारा बाल मनोविज्ञान का कोई भी प्रश्न ना छूटे। तो ये है आपका सीखने का मॉडल। सिंपली अगर आपसे पूछा जाए कि सीखने का मॉडल क्या होता है, तो याद रखिएगा सीखने का मॉडल ऐसा मॉडल होता है जिसमें हम चीजों को किस प्रकार से सीखें या समझें, ये हमें मॉडल बताता है। सबसे पहले हम देखेंगे आपका, ये आपका सीखने का मॉडल है। अब देखिए यहाँ पर टीचर है, यहाँ पर कई बच्चे हैं। अब ये जरूरी नहीं है, देखिए टीचर तो एक है, पढ़ाने वाली एक है, किंतु समझने वाले बच्चे क्या है, अलग है। ये अलग-अलग तरीके से चीजों को सीखते हैं। तो ये अलग-अलग तरीके से सीखना ही आपका क्या होता है, सीखने का मॉडल होता है। सबसे पहले हम बात करेंगे सीखने का बैंकिंग मॉडल। इंपॉर्टेंट है, सीखने का बैंकिंग मॉडल से सवाल आपके बनते हैं। क्या होता है सीखने का बैंकिंग मॉडल? तो सीखने का जो बैंकिंग मॉडल होता है, सबसे पहले इसके नाम पर हम जाएंगे कि इसका नाम बैंकिंग मॉडल क्यों पड़ा। क्यों? क्योंकि इसका नाम बैंकिंग मॉडल इसलिए पड़ा, बैंक जिस प्रकार होता है ना, वैसे ही हम इसमें सीखते हैं। अब कैसे सीखते हैं आपका, ये देखिए यहां से देखिएगा, ये इमेज से समझिएगा। हम बैंक में क्या करते हैं, पैसे को जमा करते हैं और जरूरत पड़ने पर क्या करते हैं, पैसे को बाहर निकालते हैं। एग्जैक्टली आपका बैंकिंग मॉडल भी ऐसा ही होता है। इसमें आप जानकारी को एकत्रित करेंगे और जरूरत पड़ने पर निकाल देंगे। कैसे? जैसे आप किसी चीज को रट रहे हो, याद कर रहे हो, ठीक है, स्टोर करते जा रहे हो, ब्रेन में स्टोर कर रहे हो, लेकिन जब आपसे पूछा जाता है तो आप क्या करते हैं, उसे तुरंत तत्काल जवाब देते हैं, बताते हैं। तो आपका जो बैंकिंग मॉडल होता है वो बैंक की तरह होता है कि आप इसमें पैसे एकत्रित करते हैं, जरूरत पड़ने पर निकालते हैं। तो वैसे आप रटते जाते हैं, याद करते जाते हैं और जरूरत पड़ने पर क्या करते हैं, उसे बाहर निकालते हैं। आप देखते होंगे एग्जाम हॉल में एग्जाम के पहले आप खूब रट कर जाते हैं, अच्छा पढ़ कर जाते हैं, लेकिन जब आप एग्जाम में बैठते हैं तीन घंटे का जब आप लिखते हैं तो फटाफट जो दिमाग में रहता है उसे उतारते हैं। तो ये क्या आपका बैंकिंग मॉडल है। ये कौन है आपके? पाउलो फ्रेयर है। ये इन्होंने क्या किया है, बैंकिंग मॉडल का सिद्धांत दिया है। चलिए पढ़ते हैं इनके बारे में। पाउलो फ्रेयर नाम याद रखिएगा। एक सवाल बन गया यहां से, ध्यान दीजिएगा। शिक्षा का बैंकिंग मॉडल निम्नलिखित में से किसके लिए अच्छा है? तो किसके लिए अच्छा होगा आपका? देखिए ध्यान से आंसर दीजिएगा। हमने देखा कि बैंकिंग मॉडल क्या करता है, इसमें हम बैंक की तरह पैसे को एकत्र करते हैं और जरूरत पड़ने पर बाहर निकालते हैं। वैसे ही आपका बैंकिंग मॉडल है, इसमें हम ज्ञान को एकत्र करते हैं और जरूरत पड़ने पर बाहर निकालते हैं। अब सवाल बना आपका कि बैंकिंग मॉडल निम्नलिखित में से किसके लिए अच्छा है? सृजनात्मक सोच के लिए, ज्ञान की समझ के लिए, ज्ञान की प्राप्ति के लिए, या इनमें से कोई नहीं? सृजनात्मक सोच तो नहीं हो सकता क्योंकि ये सृजनात्मक सोच की बात नहीं करता।
ज्ञान की समझ, इसमें ज्ञान की समझ नहीं होती, इसमें सिर्फ ज्ञान इकट्ठा करने की बात की जाती है। तीसरा है आपका ज्ञान की प्राप्ति, ये बिल्कुल सही है। इसमें हम क्या करते हैं, ज्ञान की प्राप्ति प्राप्त करते हैं, यहाँ ज्ञान की प्राप्ति देखते हैं। तो ये क्लियर हुआ आप लोगों को। चलिए आगे देखेंगे शिक्षा का बैंकिंग मॉडल, इसके बारे में कुछ पॉइंट्स देखेंगे। शिक्षा का बैंकिंग मॉडल पाउलो फ्रेयर द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाला शब्द है, जिसका इस्तेमाल पेडागॉगी ऑफ द ऑप्रेस्ड पुस्तक में किया गया है। मतलब एक बुक है जिसमें बैंकिंग मॉडल को क्या किया गया है, बताया गया है। तो कौन सी बुक है वो? वो है पेडागॉगी ऑफ द ऑप्रेस्ड पुस्तक। इसमें पारंपरिक शिक्षा प्रणाली का वर्णन और आलोचना करने के लिए किया जाता है। कहने का मतलब ये है कि जो आपका बैंकिंग मॉडल है वो एक तरह का पारंपरिक शिक्षा भी है। क्यों? क्योंकि इसमें हम बच्चों को क्या करते हैं, याद करने को बोलते हैं, रटने को बोलते हैं, हम उसको ज्ञान एकत्र करने को बोलते हैं। तो ये इसमें क्या होता है, आपका ज्ञान का सृजन या हम सृजनात्मक कार्य या खोज करने का काम नहीं होता है। इसमें ज्ञान को इकट्ठा करने का काम या ज्ञान को एकत्र करने का काम होता है। तो इसमें क्या गया है आपके पेडागॉगी ऑफ ऑप्रेस पुस्तक में, इस जो आपका मॉडल है, सीखने का मॉडल, कौन सा मॉडल, बैंकिंग मॉडल, इसकी आलोचना भी की गई है। कौन से बुक में? पेडागॉगी ऑफ द ऑप्रेस्ड पुस्तक में। शिक्षा का बैंकिंग मॉडल एक दृष्टिकोण है जो छात्रों को संग्रहकर्ता के रूप में देखता है। बिल्कुल, इसमें छात्र क्या करता है, ज्ञान को संग्रह करता है, जिसमें शिक्षकों द्वारा ज्ञान जमा किया जाता है। शिक्षक क्या करता है, ज्ञान को जमा करता है। ये पाउलो फ्रेरे द्वारा एक विकसित रूपक है। आपके पाउलो फ्रेरे का मानना है कि पश्चिमी शिक्षा शिक्षक को तानाशाह और छात्र को निष्क्रिय पर्यवेक्षक के रूप में देखती है। बैंकिंग मॉडल ना एक वाकई में एक ऐसा मॉडल है जिसमें बच्चे के अंदर क्या होती है, रचनात्मक जो बुद्धि होती है ना, उसका विकास नहीं हो पाता। इसमें छात्र को कोई मतलब नहीं होता, बस वो अपने ज्ञान अर्जन करने से मतलब रखता है, ज्ञान को एकत्र करने से मतलब रखता है। इसमें कभी-कभी शिक्षक जो होता है वो सिखाने के मामले में थोड़ा सा निष्क्रिय भी दिखाई पड़ता है। इसमें उपयोग की जाने वाली प्रमुख शैक्षणिक नीतियां हैं या रणनीति है, कौन-कौन सी है? शिक्षक कथन। अब ध्यान दीजिएगा, इसमें पहला वर्ड लिखा है शिक्षक कथन। अब इमेज द्वारा समझिएगा, इसमें क्या करता है कि शिक्षक जो भी कहेगा उसे छात्र बिना समझे बिना सवाल किए क्या करता है, बस एकत्र। अगर शिक्षक ने बोला कि विश्व में ये ऐसा है वैसा है, अगर वो कुछ भी बात बता रहे हैं, जैसे शिक्षक हमेशा बात कहते हैं, एक होती है ना बच्चे से लिखवाते हैं आप लोग, चलो लिखो, तो बच्चा बस कॉपी में लिख रहा है, बाकी उसको कोई मतलब नहीं है, बस उसको रटना है, दिमाग में ज्ञान को अर्जित करना है। तो ये क्या है, शिक्षक, सबसे बड़ी बात क्या है कि शिक्षक इसमें जो ज्ञान देगा बच्चा उसे एकत्र करेगा। ये पहली बात हो गई, नोट करते चलेंगे। दूसरा है छात्रों की निष्क्रियता। निश्चित रूप से अगर शिक्षक बच्चों से सवाल नहीं करेगा, ज्यों का त्यों पढ़ाएगा, उसे उससे कोई मतलब नहीं हुआ, तो छात्र क्या होगा, कक्षा में निष्क्रिय प्राय हो जाएगा, बस वो लिखेगा। कभी-कभी बच्चा नहीं भी लिखता है, उसे पढ़ाई क्या लगती है, बोर लगती है, बोझ लगती है, वो पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं दिखाता है। तो पहला हमने क्या देखा, पहला पॉइंट हम समझे कि आपका जो बैंकिंग मॉडल है उसमें उपयोग की जाने वाली कौन-कौन सी शैक्षिक रणनीति है। तो सबसे पहले शिक्षक का कथन, शिक्षक जो बोलेगा बच्चा उसे क्या करेगा, ऑब्जर्व करेगा या ग्रहण करेगा। दूसरा क्या है आपका, छात्रों की निष्क्रियता। अब इसमें छात्र क्या होते हैं, निष्क्रिय होते हैं। सिंपल सी बात है, बना बुनाया अगर छात्रों को मिल जाएगा कि आप ऐसा करो तो छात्र वैसा करेगा। अगर आप उसे क्रिएटिविटी वाला काम नहीं दोगे, उसे खोजबीन करने का काम नहीं दोगे, उसे खुद से तर्क लगाने को नहीं कहोगे, उससे सोचने को नहीं, सोचने को नहीं कहोगे, तो छात्र निष्क्रिय रूप से हो जाएगा या निष्क्रिय प्राय हो जाएगा। ठीक, अब ये देखिए शिक्षिका है, ये बच्चों को क्या कर रही है, पढ़ा रही है। अब यहाँ पर एक बच्चा ये है जिसका पढ़ाई में ध्यान नहीं है, बाहर दे रहा है। ये बच्ची क्या कर रही है, क्लास से लेट आ रही है। तो ये सारी चीजें हैं। कोई खिड़की देख रहा है, कोई बात कर रहा है, तो ये निष्क्रिय कक्षा होती है। पूर्व की ज्ञान की अज्ञानता, बैंकिंग मॉडल में क्या होता है, पूर्व की ज्ञान की अज्ञानता होती है। इसमें बच्चों के अनुभव से संबंधित कोई बातें नहीं होती है, कोई मतलब नहीं होता है। कभी-कभी हम रचनात्मक मॉडल में देखते हैं या रचनात्मक कक्षा में देखते हैं कि बच्चों से क्या करते हैं, तरह-तरह के सवाल करते हैं। वो जो भी चीजें अपनी लाइफ में फेस करते हैं, फील करते हैं, उन्हीं से कनेक्ट करके हम क्या करते हैं, चीजों को पढ़ाते हैं, जिससे बच्चा क्या होता है, रचनात्मक बुद्धि वाला होता है, तार्किक बुद्धि वाला होता है। लेकिन इसमें बच्चों के पूर्व के ज्ञान से कोई मतलब नहीं होता है, जो है सो है, जो पढ़ा दिए बच्चा उसे पढ़ लिया। इसलिए क्या क्या होता है, कभी-कभी बच्चों के लिए पढ़ाई बहुत बोझ बन जाता है, बच्चे टेंशन में आ जाते हैं। सिंपल सी बात है, आप उन्हें बस रटा रहे हैं, आप उन्हें बता दोगे कि ये ये चीज आप रटिए, तो बच्चा निश्चित रूप से एक समय के बाद वो परेशान हो जाएगा, फ्रस्ट्रेट हो जाएगा। और बच्चे, यही कारण है कि कई कई बच्चे ऐसे होते हैं जो रट लेते हैं और कोई कोई बच्चे परेशान हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि कोई बच्चे ऐसे होते हैं ना जो रटने वाले नहीं होते हैं, उन्हें समझ कर पढ़ना, उन्हें खोज करके पढ़ना, या उन्हें प्रैक्टिकल लाइफ में देखना, या ऐसा कह सकते हैं कि डेली लाइफ में जो चीजें होती है उससे कनेक्ट करके पढ़ना बच्चों को पसंद होता है। इसीलिए कभी-कभी वो बच्चे क्या होते हैं, पीछे रह जाते हैं। हमारे इंडिया के एजुकेशन का एक प्रॉब्लम ये है, हमारे इंडिया का एजुकेशन तो ठीक है क्योंकि वो उसके लिए बहुत प्रयास कर रहा है, हमारे समाज में जो चीजें व्याप्त है ना परसेंट को लेके, वो बहुत बुरा है। जो बच्चा ज्यादा परसेंट लाता है, आपका 90% वाला बच्चे को एकदम अच्छे से समझा जाता है, जबकि ये गलत बात है। 90% वाला बच्चा लिख के ले लो, रचनात्मक बुद्धि वाला नहीं होगा। वो रट, जैसा रटा वैसा वो कॉपी में लिख दिया। जो बच्चे कम परसेंट वाले होते हैं ना, कभी-कभी ऐसा होता है कि वो उनमें रुचि नहीं लेते जो उन्हें रटाया जाता है, वो कुछ नया और एक्स्ट्रा करना चाहते हैं। तो परसेंट डिसाइड नहीं करता कि कोई बच्चा कितना टैलेंटेड है। तो ये हमारे शिक्षा पद्धति की क्या है, कमजोरी है, हमारे समाज की कमजोरी है।
संपूर्ण समूह शिक्षण, अब इसमें क्या होता है, टीचर क्या करता है, आप इधर ध्यान दीजिएगा कि सारे बच्चों को एक साथ बैठा देता है। समूह शिक्षण में क्या होता है कि बच्चे एक एक बच्चे पर ध्यान नहीं देता, इकट्ठा, उसको कोई मतलब नहीं कि कौन सा बच्चा सीख रहा है, कौन सा बच्चा भूल रहा है, कौन याद कर रहा है, उसे कोई मतलब नहीं, बस वो बच्चों को ज्ञान दे देता है, बच्चे ज्ञान ग्रहण कर लेते हैं। ये समूह में होता है, इसमें बच्चे का व्यक्तिगत रूप से ध्यान नहीं दिया जाता है, जबकि बच्चों का प्रॉपर रूप से क्या करना चाहिए, व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना चाहिए कि कौन सा बच्चा कमजोर है, कहाँ वो पीछे रह जा रहा है, आखिर सिखाने में कहाँ कमी रह जा रही है। तो ये सब चीजें क्या होती है इसमें नहीं होती है, किसमें, आपके बैंकिंग मॉडल में। निष्कर्ष क्या निकलता है, तो देखिएगा निष्कर्ष क्या निकलता है कि शिक्षा की बैंकिंग अवधारणा एक शिक्षण शैली के लिए पाउलो फ्रेयर द्वारा बनाई गई एक लक्षणा है। बिल्कुल हमने देखा कि ये पाउलो फ्रेयर द्वारा दिया गया एक सिद्धांत है, एक लक्षण है, जहां शिक्षक छात्रों के मस्तिष्क में ज्ञान को क्या करता है, जमा करता है, जैसे कि वो पिगी बैंक हो। पिगी बैंक कैसा हो, मान लीजिए ये छात्र का क्या है, मस्तिष्क है, और ये क्या है आपका ज्ञान है। ये आपका जो सिक्का है वो क्या है, ज्ञान है, और ये टीचर है आपका, ठीक है, ये आपका क्या है, टीचर है। तो ये एक पिगी बैंक की तरह है कि ये बच्चों का जो मस्तिष्क होता है वो पिगी बैंक की तरह होता है, और जो सिक्का होता है वो ज्ञान होता है, और डालने वाला क्या होता है आपका, शिक्षक होता है। चलिए क्वेश्चन क्या है, बैंकिंग मॉडल के बारे में निम्नलिखित में से कथन कौन सा सही नहीं है बताना है हमें। शिक्षक शिक्षण में सक्रिय है, क्या शिक्षक सक्रिय होता है क्या? नहीं होता है, तो ये गलत हो गया। यह आलोचनात्मक सोच को प्रतिबंधित करता है, हाँ ये गलत हो गया, और इसमें हमें नहीं बताना है। इसका सबसे पहले पाउलो फ्रेयर द्वारा उपयोग किया गया था, ये सही है। ज्ञान का भंडार रखा जाता है, ये भी सही है। हमसे क्या पूछा गया है, सही कथन नहीं है, तो इसमें आपका सही कथन कौन सा नहीं है, आपका फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन ये हो गया। क्लियर हुआ। चलिए इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। बैंकिंग मॉडल की खोज मूल रूप से ब्राजील के दार्शनिक पाउलो फ्रेयर ने अपनी उन्नीस सौ अड़सठ में एक किताब थी पेडागॉजी ऑफ द ऑप्रेस्ड में किया था। पूछा जा सकता है सवाल कि आपके बैंकिंग मॉडल का जो सिद्धांत था वो किसके द्वारा और किस पुस्तक में किया गया, तो याद रखिएगा पाउलो फ्रेयर द्वारा पेडागॉजी ऑफ द ऑप्रेस्ड पुस्तक में किया गया। शिक्षा की इस बैंकिंग अवधारणा में शिक्षक सीखने की प्रक्रिया का विषय है, जबकि छात्र केवल वस्तु है। बिल्कुल शिक्षक उसे क्या करता है, एक वस्तु के रूप में देखता है। कुछ की पॉइंट्स देखेंगे, किसके अनुसार, आपके फ्रायर के अनुसार बैंकिंग क्या है, बैंकिंग मॉडल के बारे में कुछ विशेषताएं हैं, ये हम समझेंगे।
शिक्षक पढ़ाते हैं और छात्रों को पढ़ाया जाता है। निश्चित रूप से शिक्षक सब कुछ जानते हैं और छात्र कुछ नहीं जानते। छात्र वही जानेंगे जो शिक्षक उन्हें बताएगा, एक्स्ट्रा उनको कुछ भी चीजें नहीं पता होता। कहाँ से पता होगा जब बच्चा तर्क ही नहीं कर पाएगा, सोच ही नहीं पाएगा। शिक्षक शिक्षण में सक्रिय नहीं होते हैं, बिल्कुल ये क्या होते हैं, निष्क्रिय होते हैं। शिक्षक कार्य करता है और छात्रों को शिक्षक की कार्यवाही के माध्यम से कार्य करने का भ्रम होता है। आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि जब हम अपने स्कूल में हुआ करते थे तो कभी कोई ऐसे टीचर भी आप लोग ऐसे मिले होंगे जो बस क्लास में आते थे, चलो क्या पढ़ना था मैम, ये पढ़ना था, ठीक है चलो कुंजी निकालो, लिखो, क्या पढ़ाए थे कल, चलो याद करो। तो ये क्या एक, एक तरह का बैंकिंग मॉडल है। तो शिक्षक कार्यकर्ता और छात्रों को शिक्षक की कार्यवाही के माध्यम से कार्य करने का भ्रम होता है। छात्र को लगता है कि वो सीख रहा है, काम कर रहा है, वास्तव में वो क्या होता है, निष्क्रिय प्राय होता है। वो बस उतना ही जान रहा है, उतना ही ग्रहण कर रहा है जितना शिक्षक उसको बता रहा है। अगर सही बता रहा है तो भी वो ग्रहण करेगा, गलत बता रहा है तो भी ग्रहण कर रहा है। तो ये क्या आपका एक प्रकार का बैंकिंग मॉडल है। शिक्षक कार्यक्रम की विषय वस्तु का चयन करता है और छात्र जिनसे परामर्श तक नहीं लिया गया इसके अनुकूल होते हैं। कहने का मतलब ये है कि छात्र को कोई मतलब नहीं होता, ना शिक्षक को कोई मतलब हो रहा है कि छात्र क्या सीख रहा है। इसमें शिक्षक जो पढ़ा रहा है, जो समझा रहा है, वो बच्चे सीख रहे हैं, ना छात्र से पूछा तक नहीं जाता कि आपको समझ में आया कि नहीं, क्या ये मतलब उनके डेली लाइफ से रिलेटेड है कि नहीं। तो ये सारी चीजें नहीं होती है बैंकिंग मॉडल में। तो एक प्रकार से ये निगेटिव भी है। बैंकिंग अवधारणा में शिक्षा को संग्रह करने की गतिविधि के रूप में माना जाता है और अभ्यास किया जाता है। इस संग्रह कार्य में छात्र संग्रहकर्ता और शिक्षक क्या होते हैं, जमाकर्ता के रूप में होते हैं। बस इतना याद रखिएगा कि बैंकिंग मॉडल क्या है, एक प्रकार का रटंत प्रणाली है। ये रटने वाली एक प्रकार की विधि है। इसमें बच्चा क्या करता है, रटना है। इतना आप समझ जाएंगे तो क्वेश्चन आपसे बन जाएगा। छात्रों के लिए अनुमान, कार्यवाही का दायरा, संग्रह प्राप्त करना, दाखिल करना, संग्रह करने तक की विस्तारित होता है। मतलब आपका जो बच्चा होता है वो क्या होता है, सीमित होता है। सारे पॉइंट्स को आप देख लीजिएगा, मैं बस हल्का हल्का समझा दे रही हूँ क्योंकि इतना आपको रटने की जरूरत नहीं है। अगर आप रट रहे हैं तो आप बैंकिंग मॉडल में आ जाएंगे। बैंकिंग मॉडल का सिंपली अर्थ ये है कि ये रटने की पद्धति से संबंधित है। बस इतना भी जानेंगे तो आप लोग कर लेंगे। ये सारे पॉइंट्स को आप चाहें तो नोट्स कर सकते हैं, नोट कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप।
इस रूपक में शिक्षक छात्रों में जानकारी संग्रह करता है जो सीखने की प्रक्रिया में निष्क्रिय होता है। हमने देखा इसका नाम ही है बैंकिंग मॉडल। इसमें हम जानकारी को क्या करेंगे, एकत्र करेंगे। सभी अच्छे खातों की तरह छात्र सूचना एकत्र करते हैं। बिल्कुल जो खाते होते हैं ना, आप खातों में लिखते हो पूरा, तो वैसे बच्चा क्या करता है, सूचना एकत्र करता है। इस प्रक्रिया में कोई पूछताछ नहीं होती और ना कोई पारस्परिक होती है। जितना बताया गया उतना अर्जित किया गया। शिक्षक छात्र में जानकारी को जमा करके बैंक करता है। बिल्कुल इसका नाम है बैंकिंग मॉडल। बस इतना याद रखिएगा बैंकिंग मॉडल के बारे में कि जिस प्रकार बैंक में हम चीजों को जमा करते हैं, वैसे ही बैंकिंग सीखने का जो बैंकिंग मॉडल है उसमें हम ज्ञान को जमा करते हैं। उसके अलावा क्वेश्चन कहीं से नहीं घुमाएगा। इसका सिद्धांत किसने दिया, पाउलो फ्रेयर का नाम रखिएगा, कौन से बुक में लिखा है बस ये याद रखिएगा। उसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। दूसरा मॉडल है आपका सीखने का प्रोग्रामिंग मॉडल, ये हम अगली कक्षा में देखेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।